कल लॉकडाउन का तीसरा चरण खतम हुआ, आज से लॉकडाउन का चोथा चरण शुरू हो रहा है पिशले देड़ पौने दो महीने के अंदर पूरा देश एक तरह से बंद था कोरोना की महमारी की वज़े से पूरे विश्व के अंदर इस टाइम संकट चाया हुआ है कठिनाई का सामना किया है और आपकी ये तपस्या विफल नहीं होगी मुझे पूरा यकीन है कि कोरोना की महमारी से हम सब लोग मिलके इसका सामना कर रहे हैं और इस पे हम लोग जीत हासिल करेंगे दिल्ली के अंदर अभी तक 10,044 केस टोटल हुए हैं जैसा मैं अक्सर कहता रहा हूं कि केसिस तो जादा हैं लेकिन लोग बिमार पड़ रहे हैं और ठीक हो के घर जा रहे हैं 44,4485 लोग ठीक हो गए हैं यानि कि 45 प्रतिशत लोग ठीक हो गए 160 लोगों की मौत हो गई करोना की वज़े से नहीं होनी चाहिए थी कोशिश कर रहे हैं हम एक एक व्यक्ति की जान बचाने की लेकिन एक औसतन तोर पे देखा जाए दुनिया के point of view से और हमारे देश के अंदर अन्य राज्यों में जो है तो इतने मामलों में जो मौत हूई है वह अन्य राज्यों की और अन्य देशों की अपेक्षा कम है लेकिन हम कोशिश करते हैं एक एक विक्ति की जान बचाने की अब करोना अगले एक दो महीने में तो खतम नहीं होने वाला जब तक इसकी वैक्सिन नहीं आएगी तब तक खतम नहीं होने वाला तो जैसा मैं कई बार अक्सर कहता रहा हूँ कि करोना के साथ अब अपने को अपनी जिंदगी चलाने की आदत डालने पड़ेगी करोना भी रहेगा और अपनी जिंदगी भी चलेगी लॉकडाउन पर्मानेटली नहीं रह सकता देड़ पोने दो महीने जो लॉकडाउन रहा इस समय का हम सब लोगों ने दिल्ली सरकार ने अपनी तयारियां करने के लिए इस समय का इस्तेमाल किया जब करोना आया था भारत में हमारी बिल्कुल तयारियां नहीं थी हमारे पस टेस्टिंग किटनी थे हमारे पस अस्पताल नहीं में इसका इंतजाम नी था, हमें पता नी था करोना में क्या-क्या तयारियां करनी है, लेकिन फीछले डेड़ पौने दो महिने के अंदर अब हमने करोना के लिए अलग से अस्पताल नामांकित कर दिये, अलग से बैड लगा दिये, वेंटिलेटर का इंतिजाम कर लिया, ओक्सीजन का इंतिजाम कर लिया, पीपी किट का इंतिजाम कर लिया, टेस्टिंग किट का इंतिजाम कर लिया अब हमें अपनी अर्थविवस्था को धीरे धीरे खोलने की दिशा में बढ़ना है एकदम से भी नहीं खोल सकते अब धीरे धीरे हमें खोलने की दिशा में बढ़ना है कल केंदर सरकार ने इस बारे में कुछ गाइडलाइन्स जारी की है उन गाइडलाइन्स को ध्यान में रखते हुए दिल्ली सरकार ने कई सारी चीजों को खोलने का लॉक्डाउन में धील देने का निरने किया है पहली चीज कि लॉक्डाउन 31 मई तक जारी रहेगा ऐसा केंदर सरकार का आधेश है लेकिन इस लॉक्डाउन में कई सारी धील दी जाएंगे पहले मैं आपको यह बता दूं कि क्या-क्या अलाउ नहीं होगा दिल्ली के अंदर मेट्रो नहीं चलेगी सारे स्कूल, कॉलेज, कोचिंग इंस्टिटूट, ट्रेनिंग इंस्टिटूट सब बंद रहेंगे सारे होटल बंद रहेंगे सारे सिनेमा हॉल, शॉपिंग मॉल, जिमनेजियम, स्विमिंग पूल, एंटर्टेन्मेंट पार्क, थियेटर, बार, ओडिटोरियम्स, असेंब्ली हॉल्स ये सब बंद रहेंगे सोशल, पॉलिटिकल, स्पोर्ट्स, एंटर्टेन्मेंट, एकेडमिक, कल्चिरल, रिलिजिस या किसी भी तरह की बड़ी गैदरिंग्स ये नहीं हो पाएंगे, ये अलावड नहीं होंगे कोई भी धार्मिक स्थान या रिलिजिस प्लेस या प्लेसस अफ वर्शिप बंद रहेंगे, कोई भी रिलिजिस गैदरिंग अलावड नहीं होंगी बारबर, स्पा और सलून ये अभी फिलहाल बंद रहेंगे शाम को साथ बजे से सुबह साथ बजे तक घर से निकलना अलावड नहीं होगा केवल एसेंशल सर्विसेज के लिए अलावड होगा 65 साल से उपर की उम्र के लोग, 10 साल से छोटे बच्चे, प्रेगनेंट महिलाएं और जिन लोगों को दूसरी बिमारियां हैं जैसे डाइबिटीज, दिल की बिमारी ऐसे लोग का घर से निकलना वर्जित होगा क्योंकि इन लोगों के लिए करोना जान लेवा साबित होता है रेस्टरांज को खुलना एलाव होगा, लेकिन वहां बैठके खाना एलावड नहीं होगा केवल रेस्टरांज में होम डिलिवरी एलाव होगी स्पोर्स कॉम्प्लेक्स और स्टेडियम ये खोल दिये जाएंगे लेकिन यहां किसी भी मैच के दौरान दर्शक एलावड नहीं होगे ट्रांस्पोर्टेशन को खोला जा रहा है तो आटो रिक्षा, ए रिक्षा, साइकल रिक्षा इस ये एलावड होगे लेकिन केवल एक पैसेंजर, टैक्सी, कैब्स ये एलावड होगे लेकिन केवल दो पैसेंजर, ग्रामीन सेवा, फटफट सेवा, इको फ्रेंडली सेवा ये एलावड होगे लेकिन केवल दो पैसेंजर, मैक्सी कैब में केवल पैसेंजर और RTV में 11 पैसेंजर लेकिन हर सवारी उतरने के बाद ड्राइवर के जिम्मेदारी होगी कि वो सवारी वाले एरिया को डिसिंफेक्ट करेगा ताकि जो अगली सवारी बैठती है उसको भी खत्रा ना हो और ड्राइवर को भी खत्रा ना हो कार पूलिंग या कार शेरिंग एलाउड नहीं होगी एग्रिगेटर्स वालों को दिल्ली में बसें चलना चालू हो जाएगा एक बस में 20 से ज़्यादा पैसेंजर एलाउड नहीं होगे बस में चड़ने के पहले हर पैसेंजर की स्क्रीनिंग की जाएगी और हर bus stop के उपर ट्रांस्पोर्ट डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी होगी कि social distancing maintain करे बसों के अंदर भी और हर bus stop के उपर भी vehicles और individuals का movement allowed होगा पूरे दिल्ली में four wheelers के अंदर दो passenger से ज़्यादा allowed नहीं होगे और two wheeler के उपर पीछे बैठ के सवारी allowed नहीं होगे पीछे pillion rider allowed नहीं होगा सभी सरकारी और सभी private दफ्तर खुल जाएंगे अपनी पूरी staff के साथ लेकिन कोशिश ज़्यादा से ज़्यादा private office वाले ये करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग घर में जितने काम कर सकते हैं work from home रहे सभी markets खुल जाएंगे लेकिन जो markets और market complexes हैं वहाँ पर दुकाने odd even के हिसाब से काम करेंगी आधी दुकाने एक दिन खुलेंगी आधी दुकाने दूसरे दिन खुलेंगी लेकिन जो essential items के दुकाने हैं वो रोज खुलेंगे जितने stand-alone shops हैं neighborhood shops हैं residential complexes में shops हैं वो सारी खुलेंगे लेकिन हर shop में social distancing maintain होगी और social distancing maintain करने के जिम्मदारी दुकानदार की होगी अगर किसी दुकान के उपर social distancing maintain नहीं हो रही तो दुकान बंद कर दी जाएगी जितने industry है सारी industry खुली जाएगी लेकिन इनके timings को थोड़ा सा stagger कर दिया गया है भीड को रोकने के लिए construction activities शुरू की जा रही है लेकिन construction activities में केवल दिल्ली में रहने वाले जो workers हैं वही allowed होंगे अभी trans border workers अभी लाना बाहर से workers को अभी लाके वो allowed नहीं होगा शादी के लिए केवल 50 guests allowed होंगे और उसमें social distancing maintain की जाएगी funeral के लिए केवल 20 लोग allowed होंगे और उसमें social distancing maintain की जाएगी containment zones के अंदर किसी भी किस्म की कोई activity allowed नहीं होगी essential services को छोड़के interstate पिछले कुछ दिनों में देखा गया कि border के उपर nurses को doctors को रोग दिया गया केंदर सरकार ने भी यादेश दिये कि border के उपर doctors को medical professionals को nurses को paramedical staff को sanitation पे काम करने वालों को ambulance को इनको बिना रोग टोक के allowed किया जाएगा और border के उपर interstate moment के लिए goods और cargo के trucks जो है चाहे वो खाली truck हों चाहे समान से भरे हुए हों उनको सबको allow किया जाएगा और सबसे ज़रूरी है कि masks पहन के निकलना अनिवार्य है सबको mask पहने रहना ज़रूरी है और social distancing हर जगे maintain करना ज़रूरी है और बार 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 जितनी बार हो सके आप अपने हाथ अच्छे से sanitizer से साबुन से धोते रहिए अपना ख्याल रखिए अपने परिवार का ख्याल रखिए बड़ा कठिन समय है लेकिन मुझे पूरी उमीद है जिस तरह से आपने पिछले दो महीने में तपस्या किये आपकी तपस्या ये बेकार नहीं जाएगी और हम सब लोग मिलके करोना से जीत पाने में कामयाब होंगे नमश्कार देश का पहला मुबाइल टीवी जो लगतार आपको रखेगा ताजा खबरों से अपडेट घर से तूर हो या दफता से बाहर आप कहीं भी हो खबर छूटेगी नहीं हर मिनट में ताजा हेडलाइन्स के साथ राचनीती, खेल, मनरंजर, लाइफस्टाइब और तमाम दुनिया भर की खबरें निउस 360 डिग्री टीवी 24 x 7 Live TV Breaking Boundaries कि और एнов 13 girls प्याय मतल प्याओस्टाइब कि म legislature ओूर माम कि मखवशी स्देटी आप कि पूर कि उन गवशनें यnd